भविश्य दक्ता मीका की पुस्तर मीका दक्षिनी राज्य यहूदा के मोरेशेत नामक एक छोटे से नगर में रहता था वो यश्याहा का समकालीन था इसराइल के उत्तरी और दक्षिनी राज्य बहुत पहले विभाजित हो चुके थे और दोनों ही इसराइल के परमेश्वर के साथ बंधी अपनी वाचा का उलंगन कर रहे थे। इसलिए मीका ने चेतावनी दी कि परमेश्वर उत्तरी राजी को मिटाने और यरुशलिम को तबाह करने के लिए असीरिया के बुरे सामराज्यों को लाएंगे। और उसने ये भी चेतावनी दी कि असीरिया के बाद बेबिलोन इससे भी बड़ा विनाश लाएगा। सभी भविश्य दखताओं की तरह मीका ने परमेश्वर की ओर से बात की और इसराइल पर आरोप लगाया या जैसा उसने अध्याय तीन में कहा, मैं तो यहुवा की आत्मा से शक्ति, न की चेतावनियों का वर्णन करता है, लेकिन मीका के पास भी आशा का संदेश था, जो इन चेतावनियों के साथ साथ था, और ये उस बहाली के विशय में था, जो परमेश्वर अपने डंड के बाद लेकर आएंगे, आप हमारी पुस्तक के गहराई में चलें, और देखें क कि ये कैसे काम करता है, तो पुस्तक के पहले दो खंडों में इसराईल तथा उसके अगवो के विरुद्ध मीका के आरोप और चेतावनिया है, अब पहला खंड का आरम एक काव्य वर्णन से होता है, जो इसराईल पर परमेश्वर के प्रकट होने के विशय में है, ये वर् इसराईल के उन सभी कजबों और शहरों के नाम लेता है, जो इस विद्रोह के अपराधी है, परमेश्वर उनके लिए आ रहे है, लेकिन क्यों, तो मीका इसराईल के अगवो के साथ जगडा करता है, वो कहता है कि वो चोरी और लालत से अमीर बन गए है, वो पहले राजा अध्याई 21 में अहाब द्वारा नाबोत की दाख की बारी चुराने के जिक्र करता है, लेकिन ऐसा इसलिए भी है क्योंकि इसराईल के भविश्यदक्ता भ्रश्ट हैं, वे उन लोगों को परमेश्वर की सुरक्षा के वादे बेचने के लिए है, जो उनकी कीमत दे सकते है नहीं, मीका कहता है, परमेश्वर ने इसराईल पर से अपनी सुरक्षा वापस ले ली है, आरोपो के दूसरे खंड में मीका ने और भी वर्णन किया कि कैसे इसराईल के अगवे और भविश्यदक्ताओं ने मिलकर भैंकर अन्याई किये हैं, वे रिश्वत के बल पर देश चलाते हैं, वे अमीरों के पक्ष में न्याई करते हैं, और गरीब अपनी भूमी, सुरक्षा और आशा से वन्चित है, और ये सब तोरह के नियमों का उलंगान है, जिसमें ऐसी भूमी को बेचना गैर कानूनी घुशित किया गया है, जो परिवारों से संबंधित हो, भले ही वे गरीब क्यों नहों, और हम पाते हैं कि परमेश्वर का डंड एक दमनकारी राष्ट का रूप लेने जा रहा है, जो उत्तरी सामराज्य और यरुशलिम और उसके मंदिर को नश्ट करने के लिए आएगा, और वे खंड़हर हो जाएंगे, अब ये चेतावनी बहुत क शेश लोग हैं, बचाने और फिर से इखटा करने जा रहे हैं, और वो उन्हें वापस अच्छे स्थान में लाएंगे, और एक बार फिर उनके राजा होंगे, चेतावनी के दूसरे खंड की समापती तबाह हुए यरुशलिम मंदिर के चेतरन को लेकर होती है, मीका कहता है कि ये स्थाई नहीं होगा, एक दिन परमेश्वर अपने मंदिर पर हर्शित होंगे, वो उसे अपनी उपस्थिती से और नगर को बचे हुए अपने शेश लोगों से भर देंगे, तो परमेश्वर का उद्देश इसराइल को स्वर्ग और प्रित्वी से मिलने का स्थान ब सविताओं को सुन्दर रचित ट्रंकला में विक्सित करता है, जो पूर्ण रूप से इसराइल और जातियों की आशा के विशाई में हैं, हम ये जान पाते हैं कि असीरिया के हमले के बाद इसराइल पर बेबिलोन की जीत होगी, और वो लोगों को निर्वासन में ले जाए वो बेतलहम में जन्म लेंगे, और फिर परमेश्वर द्वारा पुनहस्थापिद लोगों पर यरुशलेम से राज करेंगे, अंत में मसीहा के राजवाले परमेश्वर के इस राज्य में परमेश्वर के लोगों के बचे हुए विश्वासी लोग जाती-जाती में बन जाएंगे लेकिन साथ ही परमेश्वर अपना अंतिम न्याय का कार्य करेंगे और अपनी दुनिया से बुराई को मिटा देंगे पुस्तक का अंतिम खंड वापसी की उस सनरचना में है जो हमने पुस्तक के पहले भागों में देखा था अर्थात पहले चेतावनी और फिर आशा तो यहां मीका ने फिर से इसराइल के अगवो की अन्याय पूर्ण आर्थिक कार्य प्रणाली को उजागर किया और कैसे ये देश और उसके लोगों को नश्ट कर रही है और यहां मीका अपने प्रसिद्ध शब्दों को प्रस्तुत करता है जो इस बात को सारांशित क करते हैं कि इसराइल के लिए अपने लोगों का अनुसरण करने का अर्थ क्या है है मनुष्य वो तुझे बता चुका है कि अच्छा क्या है और यहोवा तुझसे इसे छोड़ और क्या चाहता है कि तु नियाय से काम करे और क्रपा से प्रीती रखे और अपने परमीश्वर के साथ नम्रता से चले ये वही है जो इसराइल नहीं कर रहा था और इस कारण वे बरबाद हो जाएंगे लेकिन पुस्तर आशा की एक और शक्तिशाली टिपपणी के साथ समाप्त होती है इसराइल को एक व्यक्ति के रूप में व्यक्त किया जाता है जो शर्म और हार के की विंति करता है लेकिन क्यों परमेश्वर एन विश्वास हीन और विद्रोही लोगों की क्यों सुने और उन्हें क्यों शमा करे कवी यहां दो कारण देता है सबसे पहले वो कहता है परमेश्वर के चरित्र के कारण आपके जैसे परमेश्वर कहा है जो अधर्म को शमा कर और अपरात को ढाप लें। वो जानता है कि परमेश्वर की दया उनके क्रोध या उनके डंड से अधिक शक्ति शाली है। और दूसरा कारण है परमेश्वर के वादे। वो कहता है आप याकुब के विशाई में वो सच्चाई और अबराहम के विशाई में वो करुणा पूरी करेंगे। जिसकी शपत आप प्राचीन काल के दिनों से लेकर अब तक हमारे पित्रों से खाते आएं हैं। ये पुस्तक के अंतिम शब्द है। ये उत्पत्ति की पु के प्रती विश्वास योग्य होना चाहिए। इसलिए ये मीका की पुस्तक में वर्नित डंड और आशा के बार-बार उलिक का कारण है। अगर परमेश्वर इसराइल के द्वारा सब जातियों को आशिश देने जा रहे हैं तो उन्हें अपने लोगों के बीच बुराई को उजागर करना होगा और उसे डंडित करना होगा लेकिन उनका ये डंड आशा को उत्पन करता है। क्योंकि परमेश्वर का वाचा आधारित प्रेम और प्रतिग्या मानव बुराई से अधिक शक्तिशाली है और परमेश्वर का उद्देश नश्ट करना नहीं है बलकि पापो को गहरे समुद्र में डाल देंगे और मीका की पुस्तक में बस इतना ही।